हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने moto edge 40 Neo Android mobile phone में अगर आपके मोबाइल फ़ोन की incoming call अगर स्क्रीन के ऊपर शो नहीं होती है तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन की incoming call अगर स्क्रीन के ऊपर शो नहीं होती है ना, तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले तो अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है, ठीक है। मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने छोटा सा पेज आएगा, इसमें आपको रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फ़ोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा। फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है, हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो वो प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाती है फ़ोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। एक बार रीस्टार्ट जरूर कर लीजिएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन का ये जो कॉलिंग का ऐप है ना, ये जो फ़ोन ऐप है आपका, इस कॉलिंग के ऐप को आपको ना रीसेट करना है, यानी कि इस कॉलिंग के ऐप का डेटा क्लियर करना है। कैसे, देखिए अगर आप इस कॉलिंग के ऐप को है ना उंगली से आप दबा के रखेंगे तो एक छोटा सा पेज ओपन होगा। मैं आपको दिखाता हूँ इस तरीके का, ठीक है। इस पेज में आपको ये कोने में सर्कल के अंदर जो आई बटन दिखाई दे रहा बना हुआ, इसे आपको टैप करना है, ठीक है। तो आपका ये जो है ना फोन ऐप का ऐप इन्फो का पेज ओपन होगा। इसमें आपको नीचे की साइड ये स्टोरेज एंड कैच का ऑप्शन ये टैप करना है, ठीक है। अब इसके अगले पेज में आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक तो ये क्लियर स्टोरेज का, दूसरा क्लियर कैच का। आपको पहले इसे क्लियर कैच पे टैप करना है, इसके बाद आपको इसे क्लियर स्टोरेज पे टैप करना है। आपका एक पेज आएगा डिलीट ऐप डेटा का, इसमें आपको ओके का बटन टैप करना है। आपका नीचे की साइड ये यूजर डेटा और ये कैच, इन दोनों के सामने वाला डेटा ये आपका जीरो हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको अपना एक कॉलिंग का ऐप रीसेट कर देना है, जिससे आपके फ़ोन की जो incoming call screen पे शो नहीं होती है, ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है, आपको अपने मोबाइल फ़ोन का ना सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे फ़ोन का ना सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर अपडेट आता है तो हमें पता नहीं लग पाता है कभी कभार। तो मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो हमारा अपडेटेड ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ प्रॉब्लम्स आने लगती हैं। तो आपके मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर है वो आपका अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है। देखिए इसके लिए आपको सबसे पहले मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट चालू रखना है, ठीक है। इसके बाद मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज में आपको जो है ना नीचे की साइड आना है और यहाँ पर आपको ये सिस्टम का ऑप्शन आपको टैप करना है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर जो है इसके अंदर आपको नीचे की साइड सिस्टम अपडेट पे टैप करना है। तो आपको इस वाले पेज में अगर कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा और आपकी जो फ़ोन की incoming call screen पे शो नहीं होती है, ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। तो ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे आखिरी प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। दोस्तों आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं कोई भी, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ फ़ोन को रीसेट करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। मोबाइल फ़ोन को रीसेट करने के लिए मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। इसमें आपको जो है सबसे नीचे की साइड आपको ये सिस्टम पर टैप करना है। इसके अंदर आपको ये रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अगले पेज में सबसे नीचे erase all data factory reset पर टैप करना है। इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की incoming call जो स्क्रीन पर शो नहीं होती है, प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी।
लेकिन अब लेकिन यहाँ पर आपको जो है ना आपके मोबाइल फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो इस वीडियो में मैंने आपको जितने प्रोसेस बताए हैं सारे आपको यूज़ करने हैं, तो इससे आपके फ़ोन की incoming call जो स्क्रीन पर शो नहीं होती है ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना क्या है, देखिए आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर होगा वहाँ पर आपको चले जाना है, अपना फ़ोन वहाँ पर दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर में कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए हैं मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के सॉफ्टवेयर के ज़रिए बताए हैं। अगर मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी की वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज़ आपको अपने फ़ोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा।